Guys, welcome back to mass Study. दोस्तों स्वागत है आप सभी का आज की क्लास में। And one thing I want to clear that is कि अगर आपने आज की क्लास अटेंड की तो जस्ट पाँच मिनट बाद इंग्लिश बोलना शुरू कर दोगे, क्योंकि आज मैं आपको spoken English का सबसे जीरो वाला टॉपिक पढ़ाना चाहता हूं। मींस अगर आप आज से इंग्लिश बोलना स्टार्ट करना चाहते हो तो शुरुआत यहां से करिए। सर वो कौन सा टॉपिक है? That is demonstrative pronoun, जिसमें हम this, that, these और दोस को स्टडी करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे और just in five to ten minutes हम कंसेप्ट को समझने के बाद सीधा प्रैक्टिस करेंगे। एंड I assure you कि दस मिनट बाद आप छोटे-छोटे इंग्लिश के सेंटेंसेस बोलना स्टार्ट कर देंगे। Sir, is it real that we can speak English in just five minutes? Yes guys, this is simply possible if you attend today's class. तो आप पांच से दस मिनट बाद छोटे-छोटे अंग्रेजी के सेंटेंसेस बोलने लग जाएंगे। दोस्तों हम टाइम निकाल के इंग्लिश की क्लास देखने आते हैं, लेकिन दिक्कत क्या होती है, हमें लगता है कि हमें ये आता है, लेकिन आज मैं आपको डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन को नए तरीके से पढ़ाने वाला हूं। So let's begin guys. Demonstrative pronoun क्या होता है सबसे पहले वो बात करते हैं दोस्तों। That's very simple, सीधा आ जाते हैं यहां पर। देखिए यहां पर कुछ सेंटेंसेस लिखे हैं दोस्तों। डे टू डे लाइफ में हम क्या करते हैं, हम कुछ ऐसे सेंटेंसेस बोलते हैं जिनमें हम किसी चीज की ओर इशारा करते हैं। क्यों ना, जैसे हम ऑफिस में है तो हम बोलते हैं ये मेरा ऑफिस है, यह मेरी टेबल है, यहाँ मैं बैठता हूँ, यह घड़ी है जहाँ पर मैं टाइम देखता हूँ, ये मेरी वाटर बॉटल है, यह मेरा लैपटॉप है। तो कभी-कभी हम इंग्लिश में ये भी बोलते हैं कि वो जो है ना, वो दिख रहे हैं, वो सब मेरे पापा के खेत हैं, वो मेरे दादाजी के खेत हैं, वो मेरे बड़े पापा का घर है, वो अरे वो तो मेरी पुरानी स्कूल है। जब आप बस में जाते हो तो आप बोलते हो देखो देखो मेरी स्कूल बस जा रही है। ये सारे के सारे सेंटेंसेस जिनमें कहीं ना कहीं हम किसी चीज को इंडिकेट कर रहे हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि जब हम किसी चीज का डेमो दिखाते हैं, किसी चीज को इंडिकेट करते हैं, तब हम किन इंग्लिश के वर्ड्स का इस्तेमाल करते हैं और कैसे उनको सही तरीके से प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर में बोलते हैं। तो चलिए सबसे पहला हमारा सेंटेंस है, जैसे मैंने यहाँ पे बताया, क्या बताया कि भाई वह किताब है, तो आपको पता है कि यहाँ पर इस वह के लिए क्या लगाएं, क्योंकि जब हम वह पढ़ते हैं तो दिमाग में पचास चीजें आती है, क्योंकि वह के लिए हम ही का इस्तेमाल भी करते हैं, वह के लिए हम शी का इस्तेमाल भी करते हैं, वह के लिए हम इट का इस्तेमाल भी करते हैं, वह के लिए हम दिस का इस्तेमाल भी करते हैं, वह के लिए हम दैट का इस्तेमाल भी करते हैं। तो you are really confuse. Sir ये बताइए कौन से वह के लिए कौन सा वर्ड लगाएं? वह तो एक है, लेकिन यहां पर तो आपने पांच वर्ड बता दिए। सर मुझे यहां पर वह किताब है, इसके लिए कौन सा वह यूज करूं? ही लगाऊं, शी लगाऊं, इट लगाऊं, दिस लगाऊं या दैट लगाऊं?
Don't worry because I am here. So that is why आज की क्लास शुरू करते हैं। फटाफट आप कंफर्म करिए कि आप सभी लोग क्लास में आ चुके हैं। मैं भी देख लेता हूं कि भाई कितने लोग क्लास में जुड़ चुके हैं, क्या बात है। फटाफट क्लास को शेयर कर दीजिए, because once you share the class, once you like the class, उसके बाद हमारी क्लास शुरू हो जाएगी और हम इस क्लास को बहुत अच्छे से डिटेल में पढ़ने वाले हैं। तो please confirm me whether I am audible और नॉट। चलिए, मेरी आवाज प्रॉपरली आ रही because I can see myself on my mobile, but अभी तक मैं देख रहा हूं कि आपने अभी तक भी प्रॉपरली लाइक्स नहीं किए, विच इज रियली डिसअपॉइंटिंग। तो फटाफट लाइक कर दीजिए और अपने सभी दोस्तों को लिंक भेज दीजिए ताकि वो भी इस क्लास में जुड़ जाएं और वो भी आज की क्लास का आनंद ले। So please share the link everywhere on all the social media platforms. फटाफट लिंक शेयर करिए, मैंने खुद ने भी कर दी है, आप भी कर दीजिए, that would be much better. तो चलिए आज मैं आपको बताता हूं कि छोटे-छोटे इंग्लिश के सेंटेंसेस को बोलने के लिए हम किस प्रकार से जो है यूज करेंगे, किस प्रकार से अंग्रेजी को बोलेंगे। तो चलिए लेट्स बिगिन गाइस। अब आज का जो हमारा टॉपिक है विच इज वेरी सिंपल, आप सबको पता है कि दोस्तों, क्या पता है सर? भाई सबको पता है कि हम लोग 60 डेज की स्पोकन इंग्लिश सीरीज को कंटिन्यू कर रहे हैं और 60 डेज में हमारा आज है डे नंबर 5। डे नंबर 5, अगले 4 दिन तक रोज live class होगी। I have told you many people कि मैं वीक में 4 क्लासेस लूंगा यूट्यूब पर, that would be completely free. English के क्लास को पढ़ाने के बाद मैं आपको पूरे नोट्स फ्री में दूंगा टेलीग्राम चैनल पर। हमारा टेलीग्राम चैनल जो है वो डा-, आ, आप उसे ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर सारे फ्री में आप नोट्स मिलते हैं, आप अपने मोबाइल की गैलरी में उसे डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा एक 60 क्वेश्चन की प्रैक्टिस शीट दूंगा। आज भी आप उस प्रैक्टिस शीट का प्रिंट आउट निकाल के आप आराम से अपने घर पर पेंसिल या पेन से उसे फील कर सकते हैं। तो 3 एक्टिविटी करवाऊंगा। In the end I will give you a homework. मैं छोटा सा होमवर्क दूंगा, एक एक्टिविटी दूंगा जो आपको घर पर करनी है। दोस्तों अगर ये 4 चीजें इफ यू परफॉर्म, क्योंकि दोस्तों इंग्लिश ना कोई ऐसा नहीं है कि बस वीडियो देखने से आ जाएगी। No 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 no, it is a myth. If you watch a video, you clear your concept, you understand English and you listen to English. But अगर आप ये बोलो कि इंग्लिश इससे आ जाएगी तो नहीं भैया, इंग्लिश आती है प्रैक्टिस से, और प्रैक्टिस करने के लिए कुछ तरीकों का इस्तेमाल करना पड़ता है। So today what I am going to do guys कि मैं आपको प्रैक्टिस करवाने वाला हूं, और आज हम सबसे पहले देखेंगे कि मैं आपको बताने वाला हूं कि आज हम डेमोस्ट्रेटिव प्रोनाउन पढ़ने वाले हैं। अब डेमोस्ट्रेटिव प्रोनाउन होती क्या है, सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूं दोस्तों, which is very simple. Demonstrative का मतलब होता है, यहां पर देखते हैं, मैं लिख लेता हूं, जस्ट वेट। देखिए डेमोन्स्ट्रेटिव, तो अगर आप नए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है फटाफट लाइक करिए और अपने दोस्तों को, अपने जितने भी व्हाट्सएप ग्रुप है सभी में शेयर कर दीजिए। डेमोस्ट्रेटिव प्रोनाउन क्या होती है, ये स्पोकन का टॉपिक है। देखो यहां पर एक वर्ड लिखा है डेमो। डेमो का मतलब होता है दिखाना, विच मीन्स टू शो। अब दिखाना क्या होता है, जब भी हम किसी चीज की ओर दिखाते, कोई भी चीज दिखाते हैं, उस सिचुएशन में हम क्या करते हैं दोस्तों, हम लोग डेमो दिखाते हैं। तो डेमो क्या होता है, किसी भी चीज को दिखाना, या किसी भी चीज का सैंपल। तो अब हम कोई वस्तु दिखाते हैं, जैसे मैंने कहा कि यह, मैंने क्या कहा कि यह पेन है, यह क्या है, पेन है। Now you see the sentence, एक सेंटेंस को देखिए, मैंने कहा कि यह पेन है, तो व्हाट डज इट मीन, मैं एक डेमो कर रहा हूं, डेमोस्ट्रेटिव प्रोनाउन का यूज कर रहा हूं कि भाई देखो यह पेन है। अब हमारे पास सिंपल आता है कि सर इस वाक्य को तो मैं आसानी से बना सकता हूं, क्योंकि अंग्रेजी में यह को हम बोलते हैं दिस, और प्रेजेंट टेंस है तो हमें लगाना है इज, और यहां पर पेन है तो हमें लगाना है अ पेन। तो सर ये बहुत आसानी से बन गया कि यह पेन है, दिस इज अ पेन। लेकिन मैंने अगर एक सेंटेंस बोला कि वह पेन है, वह पेन है, तो यहां पर मैं दिस लगाऊं कि दैट लगाऊं, तो यहां पर वह के लिए अंग्रेजी में लगाते हैं दैट, प्रेजेंट टेंस है तो इज लगाया और पेन को पेन ही बोलेंगे। तो ये आपका सेंटेंस बन गया दिस इज अ पेन, ये सेंटेंस बन गया दैट इज अ पेन। अब मुद्दे की बात ये आती है, मुद्दे की बात ये आती है कि सर मैं दिस कब लगाऊं, दैट कब लगाऊं, क्योंकि पेन तो वैसे की वैसी है, है ना, पेन तो सेम है, तो मैं दिस और दैट लगाऊं कहां पर। तो दोस्तों हमें कंसेप्ट को समझना पड़ेगा कि ये डिस्टेंस वाला मामला है। कौन सा मामला है, डिस्टेंस वाला मामला है कि जब कोई वस्तु पास होगी तो हमें दिस लगाना है, जब कोई वस्तु दूर होगी तो हमें दैट लगाना है। तो पूरा कंसेप्ट मैं आपको समझाता हूं। तो ये एक बेसिक सा नॉलेज था। तो डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन का मतलब होता है ऐसे चार शब्द जिनका इस्तेमाल हम किसी ऑब्जेक्ट को दिखाने के लिए करते हैं। जब भी किसी ऑब्जेक्ट को हम कुछ दिखाते हैं तो वहां पर हम चार शब्दों का प्रयोग करते हैं। सर वो चार शब्द कौन-कौन से हैं, ये वाले हैं। अब इस बात को समझना, हमारे पास यहां पर चार शब्द है, दिस, दैट, दीज और दोज। इन चार शब्दों को मैं समझाऊं उसके पहले एक चीज आपको समझा देता हूं कि हिंदी में एक वर्ड होता है वह। ये वह वर्ड के लिए हम, हमारे पास चार शब्द होते हैं। एक होता है आपका, यहां से समझते हैं, एक बढ़िया सा चार्ट बनाते हैं, एक दो तीन चार, है ना। यहां पर ही का मतलब भी वह होता है, शी का मतलब भी वह होता है, इट का मतलब भी वह होता है, दिस का मतलब भी वह होता है, और दैट का मतलब भी वह होता है। तो अब होगा ना कंफ्यूजन, तो अब मैं सारे कंफ्यूजन दूर कर देता हूं। आज के बाद आपको कंफ्यूजन नहीं होगा, क्योंकि mass Study पर आ गए मतलब कंफ्यूजन हमेशा के लिए समाप्त, खत्म। ठीक है, अब देखिए बात को समझिए। ये जो ही होता है इसका मतलब जब भी कोई लड़के की बात करेंगे, when we will talk about a boy और अ मेल, जब कोई मेल व्यक्ति होगा उसके लिए हम ही लगाते हैं। तो ये हमने किसके लिए इस्तेमाल करना है? मेल के लिए, यानी कि आदमी के लिए। ठीक है, ये जो शी होता है, अगर हमें बोलना है कि वह रानू है, वह सीमा है, वह रोशनी है, तो वहां पर वह के लिए हम शी लगाते हैं। तो जब लड़की होगी तो हम वहां पर क्या लगाएंगे? फीमेल के लिए क्या लगा देंगे? तो महिला के लिए हम लगा देंगे शी। ठीक है, अब मान लो वह का मतलब हमने कहा कि वह गाय है, हमने क्या कहा? वह गाय है। तो यहां पर जब कोई जानवर होगा तो यहां पर हम लिखेंगे कोई एनिमल होगा, क्या होगा? कोई एनिमल होगा या फिर कोई नॉर्मली ऑब्जेक्ट होगा या फिर कोई निर्जीव वस्तु होगी। तो निर्जीव वस्तु के लिए हम क्या लगाते हैं? तो निर्जीव वस्तुओं के लिए भी हम इट लगाते हैं। जैसे मैंने कहा कि वह गाय है, इट इज अ काउ। मैंने कहा यह टेबल है, इट इज अ टेबल। तो गाय के लिए भी हमने इट इस्तेमाल किया और टेबल के लिए भी हमने ये इस्तेमाल किया। थिंग इज वेरी सिंपल कि इट का मतलब क्या होता है? यह या वह, तो ध्यान रखना है। अब ये दिस जो हम आज पढ़ने वाले हैं, तो देखो दिस और दैट वैसे तो दोनों का शाब्दिक अर्थ अलग होता है। दिस यानी यह होता है, दैट यानी वह होता है, लेकिन दोनों के मायने कब है? जब पास की एक वस्तु दिखानी हो, पास की आपको कोई एक वस्तु दिखानी हो, क्या दिखानी हो? एक वस्तु। और दूर की कोई एक वस्तु दिखानी हो, दूर की कोई एक वस्तु आपको दिखानी हो, तो देखिए कंसेप्ट मैंने पूरा बोर्ड पर लिख दिया है, which is very simple guys. Sir Hindi में ना एक शब्द आता है वह, लेकिन अंग्रेजी में पांच वर्ड्स का इस्तेमाल करते हैं। तो जब वह मेल के लिए आएगा तो हमें लगाना है he is Rahul, he is a person. ठीक है, जब वह का इस्तेमाल लड़की के लिए करेंगे तो हम इस वह के लिए शी लगाएंगे। जब वह का इस्तेमाल हम किसी जानवर के लिए करेंगे तो हम वह के लिए इट लगाएंगे। बात समझ में आई कि नहीं आई? अरे हाँ या ना बोलो भाई, हाथ पे हाथ रखने से कुछ नहीं होगा दोस्त, आपको लाइक करना पड़ेगा, है ना। आजकल अंगूठे का इस्तेमाल सही जगह किया करो, तो फटाफट लाइक मारो। अभी तक लाइक नहीं किया आपने, विच इज डिसअपॉइंटिंग। ठीक है, तो इट का इस्तेमाल हम एनिमल के लिए करते हैं। जब हम जानवर की बात करेंगे, किसी ऑब्जेक्ट की बात करेंगे, जैसे it is a cow, it is a table, it is a pen.
अब आता है दिस, तो जब कोई पास की एक वस्तु बताएँगे तो दिस लगाएँगे। जैसे मैंने कहा कि यह मेरा शर्ट है तो दिस इज माई शर्ट, यह मेरी पेन है, दिस इज माई पेन। तो दिस का इस्तेमाल केवल एक वस्तु बताने के लिए किया जाता है और वो भी वस्तु मेरे आसपास होनी चाहिए। सर कितनी पास होनी चाहिए ऐसा कोई क्राइटेरिया डिसाइड नहीं है, लेकिन इतनी पास कि हम उसे छू सकें। चंदा मामा को छू सकते हैं क्या हम? नहीं सर। तो अगर आपको बताना है कि देखो वो चंदा है, वो चाँद है, तो कैसे बोलोगे? That is a moon, not कि दिस इज नहीं बोलना है, दैट इज अ मून बोलना है, ठीक है। तो दैट का इस्तेमाल कहां करना है? दूर वाली वस्तुओं के लिए जो एक हो। तो this is the basic concept which we need to discuss today. और आज हम सीखेंगे कि कैसे हमारी आसपास की वस्तुओं को अंग्रेजी में बोलना शुरू करें। अगर आपको ये कंसेप्ट अच्छा लगा हो तो फटाफट लाइक कर दीजिए, नए हो सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें। और अगर आप इस तरीके से अच्छे से इंग्लिश पढ़ना चाहते हो, प्रैक्टिस करना चाहते हो, तो डाउनलोड करिए mass Study App, जिसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, या फिर नीचे दिए गए नंबर पर कॉल करके आप हमारी ऑनलाइन क्लासेस भी ज्वाइन कर सकते हो, वरना यहाँ तो मैं पढ़ा ही रहा हूँ। Again I would like to remind you कि हमारी live classes चार दिन होगी, संडे, मंडे, ट्यूसडे और वेंसडे, चार दिन ही लगेगी, तीन दिन मुझे भी आराम चाहिए because I am also human being, ठीक है। चलिए, तो ये हो गया हमारा कंसेप्ट। अब हम बेसिक से स्टार्ट करेंगे। तो सर आज पढ़ाने क्या वाले हो? देखो भाई, आज मैं पढ़ाने वाला हूं एक बहुत बड़ा कंसेप्ट। आज मैं आपको पढ़ाऊंगा डेमोस्ट्रेटिव प्रोनाउन। आप पूरे कंसेप्ट को एक बार में समझ लेना। कितनी बार में? एक बार में। सर एक बार में नहीं आया तो? नहीं आया तो डबल समझा दूंगा, है ना, समझाना तो पड़ेगा। तो डेमोस्ट्रेटिव प्रोनाउन मैंने आपको बता दिया। आज हम इसमें कितने वर्ड्स पढ़ने वाले हैं? आज हम इसमें पढ़ने वाले हैं चार वर्ड। इनकी प्रैक्टिस भी करवाऊंगा और लास्ट में प्रैक्टिस शीट भी दूंगा। देखो मैंने आपको बताया था डेमोस्ट्रेटिव का मतलब होता है डेमो दिखाने वाले वर्ड्स, यानी कि जो दिखावा करते हैं, दिखावा या ऐसे वर्ड जो किसी न किसी चीज का क्या करते हैं, इशारा करते हैं। ये दो वर्ड को समझ लो। ऐसे शब्द अंग्रेजी में जो दिखावा करे या इशारा करे वो क्या होते हैं? वो होते हैं आपके डेमोस्ट्रेटिव वर्ड। सर कितने वर्ड्स होते हैं ऐसे? बेटा चार वर्ड्स होते हैं अंग्रेजी में जो दिखावा करते हैं। क्या करते हैं? दिखावा। कौन कौन से होते हैं? देखिए, एक होता है आपका दिस और एक होता है आपका दैट। पहले इन दोनों को समझ लेते हैं। देखो ये दोनों ही जो वर्ड्स होते हैं दोस्तों, दिस और दैट, इनका इस्तेमाल, ये दोनों ही जो है इनका इस्तेमाल हम क्या करते हैं, एक वस्तु के पहले करते हैं। मतलब इसका भी एक वस्तु के पहले, इसका भी एक वस्तु के पहले। तो जो वस्तु पास हो, पास हो या फिर जिसे हम छू सकें, है ना, क्या सके, छू सकें, ऐसी वस्तुओं के लिए हम क्या करते हैं, हम इसको ना ऐसे लिखते हैं, that would be much better, ऐसे लिखते हैं, आप समझ में ज्यादा अच्छे से आएगा।
देखो यहां पर मैंने लिख दिया ब्लैंक में दिस और यहां लिख दिया दैट। ये सारे नोट्स मैं आपको दे दूंगा, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अगर आप mass Study पे है तो सारी व्यवस्थाएं आपकी की गई है। आपको फ्री में पढ़ाऊंगा, आपको फ्री में नोट्स दे दूंगा, आपको फ्री में टेस्ट दूंगा, आपको फ्री में प्रैक्टिस शीट दूंगा। बस आपको अपना समय निकाल के, एक घंटा निकाल के आपको जो है दोस्तों यहां पर देना है। इंग्लिश ना सिर्फ सोचने से नहीं आती है। दुनिया के 90% लोग ना सिर्फ सोचते रहते हैं और 10% लोग एक्शन लेते हैं, और जो एक्शन लेते हैं वो भी डिसिप्लिन के साथ, कंसिस्टेंसी के साथ, वो दुनिया में आगे बढ़ते हैं। इसीलिए इस दुनिया में सिर्फ 8 या 9% लोग, बाकी के बच्चे 90% लोगों पर राज कर रहे हैं। हाँ या ना बोलो भाई, सही है ना? बात कड़वी है मगर सच्ची है दोस्त। तो दिस, देखो इन दोनों वस्तुओं का प्रयोग क्या करते हैं, इसका मीनिंग भी एक वस्तु के लिए होता है, इसका इस्तेमाल किसके लिए होता है, एक वस्तु के लिए। तो हम यहां पे लिख देते हैं रूल, दिस का मतलब होता है यह, दैट का शाब्दिक अर्थ होता है वह। नियम क्या बोलता है, एक वस्तु बताने के लिए, एक वस्तु, वस्तु मतलब ऑब्जेक्ट, जो पास हो, क्या हो, जो पास हो, पास की वस्तु एक होनी चाहिए, तो आपको दिस लगाना है। और यहां पर देखिए एक वस्तु को बताने के लिए करते हैं, एक वस्तु जो क्या हो, जो दूर हो। बहुत सिंपल सा कंसेप्ट है। दोनों का इस्तेमाल सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ होता है। जैसे यह मेरी किताब है, यह मेरी क्या है, किताब है। कैसे बोलेंगे दोस्त, बहुत आसान है। सबसे पहले ये देखो कि किताब एक है या एक से ज्यादा है। अगर किताब एक है तो समझ में आ जाएगा कि दिस या दैट लगाना है। अब ये देखना है किताब पास में कि दूर में है, तो ये तो बोलते समय डिपेंड करेगा ना, लिखे हुए में थोड़ी समझ में आएगा। तो अगर यह लिखा है कि यह मेरी किताब है तो किसी को हम किताब आसमान में तो नहीं दिखा सकते। हम ऐसे ही बोलते हैं ना कि ये मेरी किताब है, हाथ में रख के बोलेंगे ना कि ये तो मेरी किताब है, तो ऑब्वियसली किताब पास होगी, तो यहां पे दिस लगाना है। तो यहां पर हम क्या करेंगे, यह के लिए लगा देंगे दिस, और चूंकि प्रेजेंट टेंस है तो प्रेजेंट टेंस में इज और आर का इस्तेमाल करते हैं, दिस इज, और मेरी किताब को बोलेंगे my book. क्या बोलेंगे, my book. This is my book. अब उसी प्रकार अगर आपने ये बोला कि यह मेरी किताब है, तो आप ऐसा भी तो बोल सकते हो कि यह मेरा घर है, यह मेरा घर है, तो यह को क्या बोलेंगे, दिस। प्रेजेंट टेंस है तो इज लगाएंगे, और मेरे घर को क्या बोलेंगे, my home.
This is my home. आपने कहा कि यह मेरा कंप्यूटर है, यह मेरा कंप्यूटर है। कैसे बोलेंगे? कंप्यूटर पास में होगा ना, तो आप बोलोगे दिस इज माय कंप्यूटर। क्या बोलेंगे? This is my computer. तो सिंपल सी बात आपको समझ में आ गई कि दिस का इस्तेमाल एक वस्तु के पहले करते हैं, ऐसी वस्तुएँ जो हमारे आसपास होती है। तो अंग्रेजी बोलना कितना आसान है ना। देखिए अब आप इमेजिन करिए कि आपके आसपास जितनी भी एक एक वस्तु दिखाई दे रही है उन सबको अंग्रेजी में बोल के देखिए। बोलो, अभी बोलो, कल करे सो आज कर, आज करे सो अब। आगे का हिंदी मुझे नहीं आता है, because I know English in only one sentence, tomorrow never comes. कल से करूँगा, क्लास के बाद प्रैक्टिस करूँगा, नहीं, अभी फटाफट आपके आसपास जो आपको दिखाई दे रहा है, मैं चैट पढ़ रहा हूँ, फटाफट बताइए। जैसे मेरे आसपास जो दिखाई दे रहा है तो पास की वस्तुएँ, देखो दिस का इस्तेमाल वहाँ करना है जो वस्तु एक हो और आसपास हो। जैसे this is mic, this is my jacket, this is my shirt, this is, नहीं ये दो है तो नहीं होगा क्योंकि स्पेक्स अकेला नहीं होता है। This is my nose, this is my cheek, this is table, this is camera, this is pen, this is tubelight, this is a watch, this is my water bottle, this is my shirt, this is a fan, this is a roof, uh, this is my mobile, this is my water bottle, this is my computer, this is my, uh, mouse, this is my pen box, this is panel. आप जितनी भी चीजें आपको दिखाई दे रही है अपने पास सब बोलो, बोलो। मैंने कहा था कि पाँच मिनट में इंग्लिश सिखाऊँगा। दिस लगाओ, इज लगाओ, जो जो आपके पास है उनके अंग्रेजी में नाम तो आने चाहिए। अरे घड़ी को अंग्रेजी में वॉच बोलते हैं, ये तो आता है ना। अगर आपने अभी तक mass Study App डाउनलोड नहीं किया है, एक बार जाके ट्राई करो, आपकी काम की चीज मिलेगी। ऐप देखो, चैट में ऐप है, चैट में ऐप की लिंक है, go and download mass Study app. तो इस तरीके से फटाफट आप लोग दिस इज का इस्तेमाल कर लेंगे। तो अब आ जाते हैं दैट पर, मैंने आपको प्रैक्टिस भी करवा दी। अब देखो दैट का इस्तेमाल हम तब करते हैं, दैट का इस्तेमाल हम तब करते हैं जब एक वस्तु हो और वो दूर हो, इतनी दूर कि हम उसे छू ना पाए, हम उसके पास अचानक से नहीं जा सकते। समझ में आया? मतलब पाँच दस फीट के आसपास कोई वस्तु है तो वहाँ दिस लगाना है, है ना। पाँच दस फीट के आसपास कोई वस्तु है तो वहाँ क्या लगाना है, दिस लगाना है। लेकिन कोई ऐसी वस्तु जिसे हम छू नहीं सकते हैं वहाँ पर दैट लगाना है। जैसे यहाँ पर एग्जाम्पल देखिए कि वह सुंदर चाँद है या चंद्रमा है। नाउ अब यहाँ पर चूँकि कौन सा टेंस है प्रेजेंट, अब इस वह के लिए आप ही मत लगा देना। मैंने आपको पहले भी सिखाया है कि ही और शी का इस्तेमाल केवल हम किसके लिए करते हैं, इंसानों के लिए करते हैं। लड़का हो तो ही लगाना है, लड़की हो तो शी लगाना है, बरोबर है, है ना। तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर चंद्रमा है तो आपको यहाँ पर चंद्रमा तो दूर है, ऐसा तो है नहीं, चंद्रयान को भी जाने में चार पाँच आठ दिन लग गए। तो जो दूर की वस्तु है उनके लिए दैट लगाना है, तो आपने यहाँ पर दैट लगाया। अब दैट के बाद आपने ये देखा कि भाई कौन सा टेंस है, अगर प्रेजेंट टेंस है तो is M R लगाना है, तो ये एक है तो इज लगाएँगे। चंद्रमा को क्या बोलेंगे, that is moon. अब आप चाहो तो द भी लगा सकते हो क्योंकि प्लेनेट्स के नाम के पहले द आता है, तो नहीं लगाओगे तब भी चलेगा, लगाओगे तब भी चलेगा, क्योंकि ग्रामर क्लास बिल्कुल नहीं है। ठीक है दोस्त, फटाफट लाइक कर दीजिए, चलिए फटाफट लाइक कर दीजिए। So that is a moon. अब ऐसी वस्तुएँ हमें ढूंढनी है जो दूर है, जैसे मैंने कहा कि वह, वह सूर्य है, तो क्या बोलेंगे, that is सन। अब जैसे है ना, कई बार हम बस में बैठे होते हैं, बस में बैठ के मामा के घर जा रहे हैं, रक्षाबंधन तो वैसे भी आ रहा है, तो बस में बैठ के पता है क्या बोलते हैं, अरे मम्मी मम्मी देखो ना वो मेरी स्कूल है, है ना। तो आप अपनी मम्मी को क्या दिखाते स्कूल। आप बस में बैठ के क्या मम्मी स्कूल को छू सकती है, टच कर सकती है, जा सकती है? नो सर, because बस चल रही है, है ना। तो फिर आप कैसे अंग्रेजी में बोलोगे कि वह मेरी स्कूल है, है ना? कैसे बोलोगे वह मेरी स्कूल है, कैसे बोलोगे, बताओ बताओ। वेरी गुड, काफी लोगों के आंसर्स आ चुके हैं। I like the people those who chat in the comment and they write beautiful you know comments. Class खत्म होने के, और क्लास कल से रोज आठ बजे आ जाना, क्योंकि क्लास चलेगी अब चार दिन तक, तो रोज आ जाना। हफ्ते में चार दिन क्लास लगती है लाइव यूट्यूब पर। अपने सारे दोस्तों को लाओ, और कम से कम इतना सिंपल पढ़ा रहा हूं, इतना बेसिक से पढ़ा रहा हूं यार, अब तो पाँच दोस्तों को शेयर कर दो। फालतू रील शेयर करते हो, फालतू वीडियो शेयर करते हो, है ना। लोग सुबह सुबह स्टेटस पे ना बहुत सारे ज्ञान की बातें लगाते हैं जो खुद भी अप्लाई नहीं करते होंगे। कभी पूछूँगा कि जो आप स्टेटस पे ज्ञान बांटते हो वो खुद अप्लाई करते हो? इससे अच्छा है हमारे वीडियो की लिंक लगा दो स्टेटस पर, कम से कम कुछ लोग इंग्लिश तो सीखेंगे दोस्त। चलिए तो देखिए, है ना, मैंने कहा कि वह मेरी स्कूल है, so that is my school, दूर की बात बताने के लिए। मैंने कहा कि वह आम का पेड़ है, that is a mango, मांगो नहीं होता है, मैंगो होता है, that is a mango tree. समझ में आया कि नहीं आया भाई? हाँ या ना बोलो भाई, समझ में आया कि नहीं आया? कंसेप्ट क्लियर है? कंसेप्ट क्लियर है? जल्दी बोलिए।
जल्दी बोलिए, कंसेप्ट क्लियर है? वेरी गुड, वेरी गुड। चलिए, तो दिस आने पास में, दैट आने दूर, समझ में आ गया। दोनों का इस्तेमाल एक वस्तु के लिए करते हैं। अब आ जाते हैं हम लोग दूसरे फेज में, फिर हम इसकी प्रैक्टिस करेंगे दोस्त, है ना। पहले प्रैक्टिस कर लेते हैं, अब हम प्रैक्टिस करेंगे। देखिए, नहीं प्रैक्टिस बाद में करेंगे, पहले पढ़ लेते हैं। अब हम दो वर्ड्स को पढ़ रहे हैं। डेमोस्ट्रेटिव प्रोनाउन में जो लेट आए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि बाद में स्टार्टिंग से जरूर देखना। अब एक वर्ड होता है आपका दीज और एक वर्ड होता है आपका दोज. दोस्तों ये छोटे वर्ड्स हैं लेकिन इनका इस्तेमाल बहुत ज्यादा करते हैं। हमारे ऑफिस में बैठे हुए, घर में बैठे हुए यही तो ज्ञान बांटते हैं। अरे वो पानी का ग्लास पड़ा है ना, उसको उठा ले। अरे वो किताब पड़ी है उसको उठा ले। अरे वो बैग पड़ा है उसको उठा ले। अरे कपड़े पड़े हुए हैं इनको जरा अंदर ले जाओ। तो ये कपड़े हैं, कैसे बोलोगे अंग्रेजी में? दीज आर क्लोथ्स बोलोगे ना। अरे ये सब, ये सब ये किताबें फैली हुई है, दीज आर बुक्स, ऐसे ही बोलोगे ना। तो कब बोलोगे मेरे दोस्त? जब mass Study पर रोज एक घंटा क्लास अटेंड करोगे। सोचने से इंग्लिश नहीं आती है, टाइम देना पड़ेगा अपनी जिंदगी में। मैं हमेशा सभी लोगों को बोलता, even I tell my family members too, कि भाई खुद के लिए एक घंटा होना चाहिए। और सीखने की ना कोई उम्र नहीं होती है, सीखने की कोई एज नहीं होती है। हमारी ऑनलाइन क्लासेस में 50-50 साल के लोग भी क्लासेस ले रहे हैं। ऐसे कई आंटियां हैं जिनकी उम्र 45 प्लस है, लेकिन वो इंग्लिश सीखती हैं। बोलती सर आने वाला जमाना इंग्लिश में है, हमारे जो पोते पोती है ना वो इंग्लिश में पढ़ाई करते हैं, तो हम भी इंग्लिश थोड़ी बहुत सीख जाएं। तो बहुत सारी महिलाएं पर्सनल क्लासेस ले रही हैं और हमारा उद्देश्य भी यही है। कोई मुझे पूछे कि sir why do you teach English, I answer simply कि ऐसे कई लोग जो कम्युनिकेशन की वजह से ना आगे नहीं बढ़ पाते हैं, ऐसे कई मेरी माताएं बहनें जो एजुकेटेड तो हैं, जिनका ग्रेजुएशन तो हो गया है, मास्टर हो गया है, लेकिन घर वाले सिर्फ उनसे रोटियां बनवा रहे हैं। ऐसी माता बहनों के लिए मैं चाहता हूं कि आपको घर से बाहर नहीं निकलने दे रहे ना, घर बैठकर इंग्लिश क्लास सीखो, ऑनलाइन क्लास सीखो और घर बैठे वर्क फ्रॉम होम करो। अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, बड़ी बड़ी कंपनीज है, रिलायंस, इनमें वर्क फ्रॉम होम मिलता है। बस आपको इंग्लिश आनी चाहिए। अगर आपको इंग्लिश आ गई ना तो आप घर बैठे भी 50 से साठ हजार रुपए कमा सकते हैं। सर सच है? भैया सच है। और कोई नई जॉब देगा तो mass Study आपको जॉब देगा, mass Study के लिए काम करो, बस इंग्लिश आ जानी चाहिए। तो ये सच है। I never speak lie, I never tell lie guys, this is your choice. अगर आप सोचो, इसलिए मैं चाहता हूं कि ऐसे सभी आपकी बहनें, आपकी आंटी, चाची जी, चाचा जी, मामी जी, सबको mass Study की इस वीडियो की लिंक भेजो भाई, ताकि वो भी सीख पाए।
चलिए बाकी आपकी इच्छा, फालतू वीडियो तो बहुत भेजते हो, ये भी भेज दो। दीज का मतलब होता है ये और दोज का मतलब होता है वो। समझ में आया कि नहीं आया? हाँ या ना बोलो भाई। देखो दीज और दोज क्या करता है, दीज और दोज क्या करता है कि दीज का इस्तेमाल भी हम लोग, है ना, उन वस्तुओं या व्यक्तियों के लिए करते हैं जो पास में होते हैं। तो पहला नियम क्या है, पास की वस्तुओं को बताने के लिए। सर क्या इंसानों के लिए कर सकते हैं? हाँ बेटा, इंसानों के लिए भी दीज का इस्तेमाल किया जा सकता है। आगे बताऊंगा कैसे किया जा सकता है, ठीक है, आगे बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेट्स स्टार्ट। तो पास की वस्तुओं के लिए आप कौन सी वस्तुएं जो एक से ज्यादा हो, एक से ज्यादा वस्तुएं होनी चाहिए। दो चीजें होती है। सर एग्जाम्पल बताइए। जैसे मैंने कहा कि ये मेरी किताबें हैं, ये मेरी क्या हैं, किताबें हैं, है ना। ये क्या है भाई, ये मेरी किताबें हैं। सिंपल सी बात है, अगर इसको मुझे बनाना है तो अब मुझे देखना है कि ये मेरी किताबें हैं तो ये को अंग्रेजी में क्या कहेंगे। तो जब हम कुछ ऐसे ऑब्जेक्ट्स की ओर इंडिकेट कर रहे हैं जो एक से ज़्यादा है, ये मेरी किताबें हैं, तो यार दिमाग चलना चाहिए कि प्रेजेंट टेंस है तो मुझे दीज लगाना है। ये, ये के लिए हम लगा देंगे दीज, और यहां पर दीज लगाया तो फिर आपको आर लगाना है, क्योंकि एक से ज्यादा अगर ऑब्जेक्ट्स हैं तो आर लगेगा। दीज आर और मेरी किताबें, तो यहां पर आ जाएगी my books. आपको ना इज नहीं लगाना है, इज नहीं लगाना है। आप बोलोगे सर पता है हमें इज नहीं। मेरे भाई मैं कभी भी ऐसे बच्चे को नहीं पढ़ाता हूं जो बहुत ज्यादा स्मार्ट हो। अगर पता है तो शांति से बैठो, क्योंकि कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनको नहीं पता होता है। अगर आपको पता है तो आप शांति से बैठ के रिपीट कर लो, पर हमारे ऐसे भाई बहनों को भी लेके चलना पड़ेगा ना बेचारे, जो स्लो समझते हैं, धीरे समझ में आता है। और एक अच्छा टीचर वही होता है जो सबको लेके चले, ऐसा नहीं कि आगे के चार पांच लोगों को पढ़ा के निकल लिया, ये सही तरीका नहीं है। तो दीज आर माय बुक्स. अब देखो घर में क्या क्या होता है, हम बोलते हैं ना अरे भैया ये तो कपड़े हैं मेरे कपड़े, ये कपड़े हैं। देखो ये जरूरी नहीं कि ये हिंदी में यही शब्द है, ये आप कुछ भी लगा सकते हो, लेकिन बस वस्तुएं पास होनी चाहिए, ठीक है। तो ये मेरे कपड़े हैं, तो यहां पर देखो ये के लिए हमने क्या लगा दिया, दीज, और कपड़े ज्यादा है तो दीज आर माय क्लोथ्स. यहां ध्यान रखना आपको आर लगाना है, क्योंकि यहां पर आपका जो ऑब्जेक्ट है वो प्लूरल है, है ना, सब्जेक्ट को देख के नहीं चलना है। जैसे मैंने कहा कि पता है कि ये ना आ, ये मेरे पापा की फाइल्स है, जो फाइल्स होती है पापा यूज करते हैं, तो ये मेरी पापा की फाइल्स है, कैसे बोलेंगे? तो आप बोलोगे these are My father's files, ये ये फाइल्स हैं, तो सिंपल बोलो these are files. तो ऐसे हजारों सेंटेंसेस क्या हम बोल सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल बोल सकते हैं, बहुत सिंपल है, नथिंग is tough. जैसे मैंने कहा कि ये टेबल्स हैं, मेरे सामने टेबल्स। अब देखो मेरे सामने कौन-कौन सी ऐसी चीजें हैं जो मैं बोल सकता हूं, तो मुझे पता है कि एक से ज्यादा चीजों के लिए हम क्या लगाते हैं, दीज लगाते हैं। जैसे ये कुर्सियां हैं तो कैसे बोलेंगे, these are chairs. और ध्यान रखना अगर दीज लगाया तो इसको पढ़ना भी सही है, नहीं तो इसको धिस मत पढ़ देना। देखो एक होता है दीज, एक होता है दीज, तो दोनों के प्रोनाउंसिएशन में डिफरेंस है, बात को समझना। ये है ना, यहां पर ध लगा हुआ है दिस, और यहां पर ना द लगा हुआ है दीज, ये वाला दीज। समझ में आया कि नहीं आया? हाँ या ना बोलो भाई, आए हो तो लाइक करके चले जाओ यार, एक लाइक he तो मांग रहा हूं, जान थोड़ी मांग रहा हूं भाई, ठीक है। तो देखिए ये होता है दिस और ये होता है दीज, लंबा खींचना है दीज, इस तरीके से दीज। तो मैंने कहा अब देखो मेरे सामने जो जो भी चीजें होंगी ना, मैं उनको बोल के आपको दिखाऊंगा। जैसे मैंने कहा कि ये कुर्सियां हैं, these are chairs, ये टेबल्स हैं, these are tables, ये मेरे कपड़े हैं, these are my clothes, है ना, ये मेरी किताबें, these are my books, ये लोग हैं, these are people, ये अमेरिका के लोग हैं, these are people of America. तो इंसानों के लिए भी दीज का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। जैसे मैंने कहा कि आ, ये सब मोबाइल्स हैं, these are mobiles. तो जो भी चीज़ें आपको अपने आसपास दिखाई देती है जिनका नंबर एक से ज़्यादा है, वहां पर क्या लगाना है, दीज लगाना है। समझ में आया कि नहीं आया भाई? अगर आया तो ठोको लाइक, फटाफट लाइक ठोको। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, आगे बढ़ जाते हैं। सर आप दोस्त का कंसेप्ट बता दीजिए। देखो भाई दोस्त क्या होता है, है ना, दोस्त का कंसेप्ट आपको सिखा देता हूं, ठीक है। तो दोस्त को भी पढ़ लो, मजा आ जाएगा। इंग्लिश बिल्कुल जीरो से सिखाता हूं भैया मैं, और विद गारंटी। आज की दुनिया में गारंटी कौन लेता है, तो mass Study गारंटी लेता है। हम हमारी ऑनलाइन क्लासेस में गारंटी सिखाते हैं, क्योंकि हम ये नहीं बोलते कि आपको इंग्लिश बोलना सिखाएंगे, हम ये बोलते हैं कि इंग्लिश का मास्टर बनाएंगे दोस्त। इंग्लिश का मास्टर बनना है तो mass Study ऑप्शन बचा है आपके पास। देखिए ये क्या करता है, दूर की वस्तुओं के काम में आता है। दूर की वस्तुएं, दूर की वस्तुएं, दूसरा एक से ज्यादा हो, जो क्या हो, एक से ज्यादा होनी चाहिए। यहां तक कुछ क्वेश्चंस तो नहीं है भाई? Do you have any doubt?
Do you have any doubt? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए, जैसे यहां पर ना हिंदी में शाब्दिक अर्थ में वे इस्तेमाल करते हैं, वे तारे हैं, तोरे नहीं भैया तारे हैं, वे तारे हैं। कैसे बोलोगे भाई अंग्रेजी में? तो बहुत आसान है। वे तारे हैं तो अगर तारे तो दूर हैं तो क्या लगाओगे? दोज। तारे एक से ज़्यादा हैं तो आर, और तारे को बोलते हैं स्टार्स। सेंटेंस क्या बन गया? Those are stars. क्या बोलेंगे? Those are stars. जैसे मैंने कहा कि पता है वो आम के पेड़ हैं, अब आम के पेड़ तो दूर हैं, आपके घर की छत पे से आप देख रहे हो, देखो देखो बहुत सारे पक्षी है, है ना, वो बहुत सारे पक्षी है। तो आपने कहा कि those are birds, those are birds, इस तरीके से बोलेंगे। एक एक चीज को समझो और एक ही चीज को बार बार प्रैक्टिस करो। Those are mango trees. और कौन कौन सी चीजें आपको दिखाई देती है? Those are government's building, government's building, वो सरकार की इमारतें हैं, सरकारी इमारतें हैं। तो जो वस्तुएं एक से ज़्यादा हो, for that you have to use those. I hope आपको ये कंसेप्ट अच्छे से समझ में आ गया है। दूर हो तो दोज लगाना है, पास हो तो दीज लगाना है। बोलते समय your pronunciation should be very much clear. Yes और नो? यहां तक क्लियर है भाई? यहां तक क्लियर है? मैं फिर आपको रिमाइंड करवा देता हूं कि after teaching I will share the PDF on Telegram channel of mass study. You please join mass study Telegram channel, वहां पर आपको हमारी सारी क्लासेस की जानकारी मिल जाएगी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाते हैं दोस्त। अब ये हो गया आपका कंसेप्ट पूरा क्लियर। अब इतना तो आपको समझ में आ गया कि दिस और दैट, ये दोनों का इस्तेमाल एक वस्तु बताने के लिए या एक व्यक्ति बताने के लिए करते हैं, है ना। अब प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर भी देखेंगे और इनको बोलेंगे दीज और दोज, इन दोनों का इस्तेमाल एक से ज्यादा बताने के लिए करते हैं, एक से ज्यादा वस्तुएं बताने के लिए करते हैं। हाँ या ना बोलो भाई। अब हमें यह समझना है कि क्या हम इनका इस्तेमाल प्रेजेंट में ही कर सकते हैं, तो इनका इस्तेमाल हम पास्ट और फ्यूचर में भी कर सकते हैं। तो पहले हम देखेंगे कि जब भी हम इनका इस्तेमाल प्रेजेंट में करेंगे तो हमें प्रेजेंट की हेल्पिंग वर्ब लगानी है, जब भी हम पास्ट में करेंगे तो हमें पास्ट की हेल्पिंग वर्ब लगानी है, और जब भी इनका इस्तेमाल हम फ्यूचर में करेंगे तो फ्यूचर की हेल्पिंग वर्ब लगानी है। समझ में आया कि नहीं आया? हाँ सर आ गया। सर प्रेजेंट में लगाएंगे तो क्या बोलेंगे? तो यहां पर आपको इज और आर लगाना है, एम का इस्तेमाल नहीं होता है। पास्ट में आपको यहां पर वॉज और वर लगाना है, मैं आपको प्रैक्टिस भी करवाऊंगा। जैसे मैंने कहा कि वह वह, वह क्या था, वह हाथी था, तो that was elephant. क्या बोलेंगे? That was elephant, दूर की वस्तु होगी तो। आ, इस तरीके से। तो पास्ट में बहुत कम इस्तेमाल होता है, लेकिन अगर आप करते हैं, कोई सिंगल वस्तु बताते हैं, तो फिर वहाँ पर आपको क्या लगाना पड़ेगा, दैट। जैसे वो मेरी गलती थी यार, तो क्या बोलते हैं, that was my mistake, वो मेरी पहली गलती थी, that was my first mistake. समझ में आया कि नहीं आया? कैच कर पा रहे हो? कैच कर पा रहे हो? कैच कर पा रहे हो? चलिए, गुड इवनिंग एवरीबॉडी। हीना बहुत लेट आई हो, कोई बात नहीं, लेट आए हो लेकिन इस क्लास को स्टार्टिंग से देखना, जो भी देख रहे हो शुरू से देखना, बीच में देखोगे तो मजा नहीं आएगा। तो क्लास खत्म होने के बाद शुरू से क्लास लगाना, और फ्यूचर में हम लोग will be का इस्तेमाल करेंगे। तो बहुत सिंपल है, और सेम का सेम ये डाटा यहां पर भी लागू होता है, यहां पर भी। तो एक है तो आपको इज लगाना है, एक से ज्यादा है तो आपको आर लगाना है। तो ये का ये पूरा का पूरा चार्ट यहां पर भी लागू होता है। बस फर्क क्या आएगा कि प्रेजेंट के वाक्य के लास्ट में क्या आ जाएगा दोस्त, तो प्रेजेंट के वाक्य के लास्ट में हे आ जाएगा, पास्ट के वाक्य के लास्ट में था आ जाएगा, तो आपको वॉज वर लगाना है, और यहां पर गा आ जाएगा। सिंपल सी बात है। तो हमें सेंटेंस को चेक करना है और दिमाग लगाना है कि भाई कौन सा डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन हमें यूज करना है। आया कि नहीं आया भाई? आ गया, यस सर आ गया है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने ये पीपीटी आपके लिए बना के रखा है, ये मैं आपको व्हाट्सएप पे भेज दूंगा। आगे बढ़ जाते हैं। चलिए ये सारे स्ट्रक्चर्स हैं, नेगेटिव बनाना हो, इंट्रोगेटिव बनाना हो तो इट इज़ वेरी सिंपल, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं, सीधा प्रैक्टिस पे आ जाते हैं। आज हम करते हैं धमाकेदार प्रैक्टिस। कैसी प्रैक्टिस दोस्त? धमाकेदार प्रैक्टिस। तैयार है प्रैक्टिस के लिए? एक स्वर में बोलेंगे yes sir I am ready. अगर आप रेडी है तो लिखिए, क्योंकि पढ़ो तो एक्साइटमेंट होना बहुत जरूरी है दोस्त। क्या होना जरूरी है? You must have excitement of study, है ना। इंग्लिश सीखना तो है ही ना, तो मजे से सीखो भाई। किससे सीखो? मजे से सीखो। चलिए आगे देखिए, वह किताब है, क्या बोलेंगे? ही मत लगा देना, वह किताब है तो वह के लिए लगा देंगे दैट, क्योंकि वह लगाया इसका मतलब कोई चीज दूर है, तो दूर है तो क्या लगा देंगे? That. That is a book, present tense है तो इज लगाया, और किताब एक होगी तो हमने यहाँ पे अ बुक कर दिया, दैट इज अ बुक। ये मेरे जूते हैं, तो चूंकि जूते हमेशा दो होते हैं, shoes are never single, they always come with pair. कभी दुकान पे जाकर एक जूता खरीद के लाए हो? अरे ऐसा हुआ है कि एक शूज खरीद लिया? नहीं सर। तो ये मेरे जूते हैं तो बोलेंगे these are my shoes. वे आम के पेड़ हैं, तो यहां पर आम के पेड़ तो दूर होते हैं, तो दोज लगाया, और दोज के साथ क्या लगा दिया? आर, तो those are, और आम के पेड़ तो मैंगो ट्रीज, mango trees. यह मेरी पुरानी पुस्तक है, कैसे बोलेंगे दोस्त? इंग्लिश ना प्रैक्टिस करने से आती है, बनाई है। इसको इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? यह मेरी पुरानी पुस्तक है, तो यह को बोलेंगे this is my old book. क्या बोलेंगे? This is my old book, यह मेरी पुरानी पुस्तक है। चलिए फटाफट लाइक ठोकिए। आप में से, से कई लोग हैं जो लेट आए हैं लेकिन लाइक नहीं करते हैं, which I really don't like. फटाफट लाइक करिए। चलिए आगे बढ़ें दोस्तों, आगे बढ़ें। Okay, good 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 good, very good. फटाफट ऐप डाउनलोड करिए दोस्तों। mass Study App पर एक एक टेस्ट ऑर्गेनाइज करने वाला हूं। चलिए ये प्रैक्टिस है, फटाफट इसकी प्रैक्टिस करिए। अब देखो ये इंटरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस है, तो प्रैक्टिस मैं करवाता हूं, ऐसी प्रैक्टिस कोई नहीं लेके आता है। ओनली mass Study पर आपको प्रैक्टिस मिलेगी कि पढ़वाना भी है, प्रैक्टिस भी कराना है। बहुत आसान है। देखिए, क्या यह तुम्हारा कमरा था? ये इसको पकड़ो, क्या है ये? पास्ट है। अब पास्ट है तो हमें वॉज वर लगाना पड़ेगा। अब हमें यह देखना है कि क्या यह तुम्हारा कमरा था, तो कमरा एक है ना, तो यहां पे वॉज लगाना पड़ेगा। वॉज this your room, दिमाग से बनाओगे तो सेंटेंस बनेगा दोस्त। वॉज दिस योर रूम, क्या वह तुम्हारा कमरा था? अगर आपको बोलना था कि क्या वह मोबाइल था, आप वह को देख के ही मत लगा देना कि यार ही वह है तो ही लगा, नहीं भाई, मोबाइल की बात हो रही है और मोबाइल एक क्या है, एक वस्तु है, तो कैसे बोलेंगे? तो पास्ट टेंस है ना, तो वॉज आगे लगाओ, वॉज that your mobile, और क्वेश्चन है तो हेल्पिंग वर्ब को आगे लगाना पड़ेगा। वॉज that your mobile, क्या वह तुम्हारा मोबाइल था, या क्या वह मोबाइल था, ऐसा लिखा है ना, तो वॉज that mobile, इस तरीके से हम बना देंगे। अगला, ये मेरे कपड़े नहीं हैं, ये मेरे कपड़े नहीं हैं, तो दीज आर, क्योंकि चूंकि प्रेजेंट टेंस है ना तो मैंने आर लगा दिया, और नेगेटिव है तो क्या लगाना पड़ेगा, नॉट लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो यह मेरे कपड़े नहीं है, तो ये के लिए दीज लगाया, these are not My clothes. यह मेरा दोस्त था, तो दिस वॉज, मैंने कहा था इंसानों के लिए भी कर सकते हैं, this was my friend, this was my friend, यह मेरा दोस्त था। कैसे बोला? This was my friend. ऐसे प्रैक्टिस करोगे ना, ये प्रैक्टिस शीट में निकाल के दे दूँगा आपको व्हाट्सएप पे। सर व्हाट्सएप पे कैसे मिलेगी? उसके लिए आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना पड़ेगा, वहाँ से हमारे सारे नोट्स आप डाउनलोड करके अपनी गैलरी में ले आएँगे। सर टेलीग्राम होता क्या है? भाई टेलीग्राम एक ऐप है, उस ऐप पर जाकर आप हमारा mass Study चैनल ज्वाइन करोगे तो वहाँ पर ज्वाइन का ऑप्शन आएगा, क्लिक किया mass Study पर, ज्वाइन कर लो, फ्री में मिलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। और वहाँ पर हमारी सारी अपडेट्स आती है, live class कब स्टार्ट होगी, कौन सी बैच में क्या चल रहा है, नोट्स कैसे मिलेंगे, सारा डाटा वहाँ पर आता है। अंग्रेजी में डेटा बोलते हैं, हिंदी में डाटा बोलते हैं। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। चलिए ये वाले प्रैक्टिस करिए फटाफट, ये चार सेंटेंस की इंग्लिश बनाइए आप, मैं देखता हूं आप कितने टैलेंटेड हैं। बनाइए बनाइए, बनाओगे तो काम तुम्हारा ही होगा। कहीं भाग तो नहीं गए? मैं यही था, पानी पीने गया था। चलिए लेट्स सी, वह लाल किला नहीं है तो कैसे बोलेंगे? That is not Red Fort. लाल किले को क्या बोलेंगे? Red Fort. बनाया, वह लाल किला नहीं है, that is not Red Fort. अगला, यह बहुत मज़ेदार है। मज़ेदार को बोलेंगे फनी या स्पाइसी। जो जैसे कोई खाना होगा ना तो उसे हम डिलीशियस बोलेंगे। तो मज़ेदार वर्ड हर व्यक्ति के लिए अलग आता है। जैसे कोई व्यक्ति मज़ेदार है तो हम बोलेंगे ही इज़ वेरी इंटरेस्टिंग। कोई वस्तु है तो हम फनी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? फनी, है ना। तो यह बहुत मज़ेदार है तो this is very funny, this is very funny. यह मेरी बहन की अंगूठी थी। आप देखिए पास्ट टेंस से पास्ट, तो आपको यहाँ पर यहाँ से अलर्ट हो जाना है कि पास्ट है तो वॉज लगाना है। तो this was my sister's ring, क्या बोलेंगे? My Sister's ring. क्या वह तुम्हारा घर था? तो कैसे बोलेंगे? Was that your home? Was that your home? And even though it is a question, तो हम यहां पर क्वेश्चन मार्क लगा देंगे। समझ में आया कि नहीं आया? फटाफट लाइक करिए, नए हो सब्सक्राइब कर लीजिए। अब देखिए ये प्रैक्टिस शीट है दोस्तों, अब हम प्रैक्टिस शीट को सॉल्व करते हैं। वैसे ये जो प्रैक्टिस शीट है ना, ये जो प्रैक्टिस शीट है that I will post on Telegram, तो वहां से डाउनलोड करके आप इसका प्रिंट निकाल लेना। सर इसके आंसर भी चाहिए, तो अगर आपको इसका आंसर चाहिए तो आप जाइए mass Study App पर, वहां पर ना हमने कोर्स बना दिया है 60 days spoken English course, तो 60 दिन का कोर्स ज्वाइन कर आप इसके आंसर्स ले सकते हैं। अब देखो यह सब मेरी समस्याएं हैं, कैसे बनाएंगे भैया, यह सब मेरी समस्याएं हैं। तो देखो यह सब, तो हम इसको यहां पे ना, यह का मतलब होता है दीज, क्यों? क्योंकि यहां पर जो ऑब्जेक्ट है वो बहुवचन है, तो कैसे बोलेंगे? तो दीज आर माय प्रॉब्लम्स, यह सब मेरी, these are all my problems, ऐसा भी बोल सकते हैं, these are all my problems. इसको बनाइए, वह शेर है, वह शेर है, कैसे बनाएंगे? शेर के पास जाकर तो नहीं बोल सकते कि वह शेर है, खा जाएगा, तो दैट का इस्तेमाल ही करना है, क्योंकि दैट का इस्तेमाल हम दूर वाली वस्तुओं के लिए करते हैं, है ना। तो वह शेर है, तो that is tiger. Very good Javed Khan Kazi, बहुत बढ़िया, ठीक है। चलिए बनाइए सब लोग फटाफट, वह शेर है, तो कैसे बोलेंगे? दैट इज लॉयन, है ना, दैट इज लॉयन। अगला, यह एक साइकिल है, इसको बनाइए थर्ड वाले को, यह एक साइकिल है, बनाइए, कैसे बनाओगे? This is a, this is a cycle. Sorry, थोड़ी राइटिंग छोटी करनी पड़ेगी। दिस इज अ, देखो साइकिल को अंग्रेजी में साइकिल ही बोलते हैं और बाइसिकल भी बोलते हैं, तो चॉइस इज योर्स कि आप इंग्लिश में, देखो कुछ वर्ड्स ऐसे हैं ना डे टू डे लाइफ में जिन्हें हम इंग्लिश में इस्तेमाल करते हैं, जैसे बाइक हो गया, साइकिल हो गया, कार हो गया, बस हो गया, जितने भी व्हीकल हैं सारे के सारे उनके नाम ना अंग्रेजी में है। बताओ ऐसा कौन सा व्हीकल है जिसका नाम हिंदी में है? बताओ कोई भी ऐसा व्हीकल जो इंजन से चलता हो उसका नाम बता दो। वैसे इंजन को भी हम लोग, इंजन भी इंग्लिश वर्ड है।
वैसे इंजन भी क्या है, एक इंग्लिश वर्ड है। चलिए अगला देखिए, यह मोबाइल नहीं है, कैसे बोलोगे? This is not mobile. इस तरीके से आपको प्रैक्टिस शीट को सॉल्व करना है। अब आपको ना एक मजेदार चीज बताता हूं, आपको बहुत मजा आएगा। देखो, हम लोग इंग्लिश सीखने का एक वीक प्लान करते हैं। क्या करते हैं? एक बहुत बढ़िया चीज बता रहा हूं, भागना मत, यही रहना। इंग्लिश सीखने के लिए वीक प्लान करते हैं कि हमें एक हफ्ते में क्या-क्या करना चाहिए। इंग्लिश सीखने का वीकली प्लान या वीक प्लान बोल सकते हैं। आपको मैं बताता हूं कि अगर आप ये चीजें एक हफ्ता ट्राई करते हैं तो एक हफ्ते में आप काफी अच्छी इंग्लिश बोलने लग सकते हैं। आपको करना क्या है, सबसे पहली बात आपको जो करना है एक हफ्ते में, पहली बात जो मैं आपको बता रहा हूं कि आपको यूज स्टार्ट, ऐसे बोलते हैं कि स्टार्ट यूजिंग स्मॉल सेंटेंसेस। मैं हमेशा सबको बोलता हूं कि अगर आपको आज से ही इंग्लिश बोलना स्टार्ट करनी है then you have to start using small sentences right now. For example, जैसे मैंने आज आपको दिस और दैट पढ़ाया, तो आपके घर में जितनी भी वस्तुएँ हैं तो कभी भी आपको कोई चीज दिखानी हो तो आप दिस या दैट लगाएँ। किसी ने पूछा कि अरे, अ, मम्मी वो क्या है, या भैया वो क्या है, चाचू वो क्या है, तो आप ना इसे इंग्लिश में बोलो, ये अरे this is my, uh, new mobile, है ना, this is my new wallet, this is my new shirt, ऐसे बोलो। जैसे आप कोई नई ड्रेस खरीदते हैं तो आप उसे बोलो सामने वाले को, uh, this is my new shirt, how am I looking, मैं कैसा दिख रहा हूं। तो ये छोटे छोटे sentences which you can use anywhere, और सामने वाला बुरा भी नहीं मानेगा। क्योंकि प्रॉब्लम क्या है इंडिया में, अगर दो सेंटेंस अंग्रेजी के बोल दो ना तो लोग बोलते हैं बड़ा आया अंग्रेज की औलाद। अरे भाई अंग्रेज की औलाद कैसे बन जाएँगे, अंग्रेज तो ब्रिटेन में रहते हैं, है ना, हम तो हमारे बाप की औलाद है। पर गलती से भी एक सेंटेंस बोला, अरे देखो आजकल बहुत ज्यादा इंग्लिश झाड़ रहा है। अरे वो इंग्लिश झाड़ तुम्हारे लिए नहीं रहा है, वो प्रैक्टिस कर रहा है, आने वाले फ्यूचर के लिए तैयारी कर रहा है। तुम तो यही सड़ के मरोगे क्योंकि तुमने यही सीखा है। दोस्तों जब कंप्यूटर आए थे ना, कंप्यूटर, जब गवर्नमेंट ने बोला कि बैंक्स में कंप्यूटर लगे, लग, लगेंगे और कंप्यूटर पे काम करना पड़ेगा, कई हजारों एम्प्लॉइज ने वीआरएस ले लिया, वॉलेंटरी रिटायरमेंट की, नहीं भैया कंप्यूटर पर तो काम होगा ही नहीं। तो गवर्नमेंट ने कहा निकलो, नहीं काम होगा तो।
अंततः कोचिंग जाकर सभी बैंक कर्मचारियों को कंप्यूटर यानी कि लैपटॉप पीसी चलाना सीखना पड़ा। आने वाले टाइम में ऐसा ही होगा कि इंग्लिश कंपलसरी हो जाएगी। इंग्लिश नहीं आती है ना तो कई लोगों को आधी जॉब में से निकाल देंगे, क्योंकि क्लाइंट तो पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड के रहेंगे। यूरोप का क्लाइंट है, कस्टमर अमेरिका के हैं, क्योंकि पूरा वर्ल्ड ग्लोबलाइजेशन की ओर बढ़ रहा है। अब आपको अमेरिका के कस्टमर को हैंडल करना है, अमेरिका के व्यक्ति से बात करनी, क्या करोगे? नहीं आती तो बोलेगा मालिक, बोलेगा बॉस, बोलेगा चल भैया गेट खुला है, इंग्लिश सीख किया नहीं तो बाद में आना, रहने दे। ये कड़वा सच है दोस्तों, आने वाले टाइम में इंग्लिश कम्युनिकेशंस की वैल्यू बढ़ने वाली है। और इसका अंदाजा आप यहां से लगा लो कि कोई भी पेरेंट्स अपने बच्चे को इंग्लिश में पढ़ाना चाहता है, हिंदी मीडियम स्कूलों की तादाद डे बाय डे घटती जा रही है, डे बाय डे घटती जा रही है। इसीलिए you need to work on English, for that आपको इंग्लिश सीखनी चाहिए। तो देखिए, एक तो स्टार्ट यूजिंग स्मॉल सेंटेंसेस, दूसरा, दूसरा क्या करना है, 20 टू 25 रोज जो है ना इंग्लिश वर्ड्स को यूज करना है, वर्ड्स लर्न करना है। रोज टारगेट बनाओ कि 20 से 25 इंग्लिश वोकेबलरी के वर्ड में सीखूंगा और उन्हें अपने सेंटेंसेस में इस्तेमाल करूंगा। समझ में आया कि नहीं आया? नए हो, अगर आपका दिन पहला है, आज फर्स्ट डे आए हो, तो मैं रोज बता दूं, those people who are listening to me first time, जो मुझे पहली बार देख रहे हैं, हम 60 दिन का free YouTube spoken English course चला रहे हैं, जो इंडिया में काफ़ी पॉपुलर हो चुका है। और मैं वीक में 4 दिन क्लासेस लेता हूं यूट्यूब पर रात को 8 बजे, है ना, संडे, मंडे, ट्यूसडे, वेंसडे। आप ज़रूर इसे अटेंड करें और आप अपने दोस्तों को भी ला सकते हैं। मैं क्लास लेने के अलावा आपको फ्री में नोट्स देता हूं आपके व्हाट्सएप पर, और साथ में आपको प्रैक्टिस शीट्स भी देता हूं। ये मैं ही करता हूं और प्रैक्टिस भी करवाता हूं। तो जो लोग नए आए हैं, मेरी ड्यूटी है कि उन्हें बता दूं। अब 20 से 25 वर्ड्स लर्न करना है सर वोकेबलरी। मेरी बुक है mass study spoken English book, एक मेरी बुक है mass Study App पर, वो बुक ना आपको 150 रुपये में मिल जाएगी। वो बुक अपने मोबाइल में आप डाउनलोड कर लीजिएगा और आराम से उसमें 5000 से ज़्यादा वोकेबलरी के वर्ड है और उनको इस्तेमाल करते भी how to use them वो भी मैंने बताया है। तो बुक ना आप ले लेना, बुक का नाम है mass spoken English book, mass study book. तो बुक ऐप पर मिलेगी। रोज 10, 20 से 25 वर्ड्स रोज याद करना है, उनका इस्तेमाल करना है। जैसे आपने एक वर्ड सुना ब्लोजम, आपने एक वर्ड सुना ब्लोजम। अच्छा, ब्लोजम का मतलब क्या होता है? ब्लोजम का मतलब होता है फूलना, बहुत बढ़िया से फूल ब्लोजम होता है ऐसा। आपने एक वर्ड सीखा एडोरेबल, वर्ड क्या सीखा? एडोरेबल। एडोरेबल का मतलब क्या होता है? बहुत बढ़िया, सुंदर, है ना। अभी तक हम सुंदर के लिए क्या वर्ड यूज करते थे? ब्यूटीफुल।
है ना। अब ब्यूटीफुल तो बोरिंग वर्ड हो गया, क्योंकि हर चीज ब्यूटीफुल ही दिखती है आपको। तो कभी-कभी किसी कोई बहुत अच्छे कपड़े पहन के आया, मान लो कोई लड़की आपके सामने आई और आपने उसे बोल दिया यू आर लुकिंग एडोरेबल, तो आपकी फैन हो जाएगी। पहले तो ये पूछेगी कि एडोरेबल का मतलब क्या होता है। अगर उसे पता हो गया कि एडोरेबल का मतलब सुंदर है तो, तो तुम्हारी पक्की कार्यक्रम हो गया है, समझ में आया। लेकिन नहीं तो तुमसे पूछने आएगी अरे बता तूने इतनी अच्छी इंग्लिश कहाँ से सीखी, फिर आप बोलोगे mass Study से। कहाँ से? mass Study से सीखिए। ये क्या होता है mass Study? ये एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जो एक लाख से ज़्यादा लोगों को ऑनलाइन क्लासेस दे चुका है। ये वो mass Study प्लेटफॉर्म है जो हजारों महिलाओं को जो घर में बैठी थी उनको इंग्लिश सिखाकर उन्हें जॉब दे चुका है, जॉब के लिए रेडी कर चुका है। ये वो mass Study है जो हजारों लोगों, लाखों लोग, युवाओं को जो कॉलेज में पढ़ रहे थे इंग्लिश सिखाकर उनका प्लेसमेंट करवाया है। दोस्तों दोस्तों we work with honesty, we work with guarantee. Mass Study का मतलब है इंग्लिश सीखने की पूरी गारंटी, नहीं तो पैसे वापस। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। तो आपको रोज बीस से पच्चीस वर्ड्स याद करने हैं। आगे बढ़ जाते हैं, तीसरा पॉइंट लेते हैं। यहां पर देखिए तीसरा पॉइंट क्या है दोस्तों, तो आपको ये काम रोज करना है, ये काम रोज करना है। अब आपको मैं चाहता हूं कि दस मिनट है ना, दस मिनट ना आपको क्या करना है, दस मिनट ना आपको राइटिंग करनी है। रोज दस मिनट आपको क्या करना है, राइटिंग। सर ये क्या होता है? देखो आप ये मत सोचो कि आपको इंग्लिश नहीं आती है। Feel that you know English. रोज एक डायरी लो, कोई सा एक रजिस्टर ले लो और every day write for ten minutes. दस मिनट रोज। सर क्या लिखें? भैया जो आता है दिमाग में वो लिखो। अगर सेंटेंस नहीं आ रहा है ना, दस वर्ड लिखो, मन से लिखना पर। अगर सेंटेंस आते हैं तो आपको आसपास जो भी दिखाई दे रहा है उसके बारे में दस मिनट लिखो। You can write about your routine, you can write about your past habits, you can write about your habits, you can write about your friends, you can write about your family. Every day दस मिनट इंग्लिश में लिखना है। That will make your English very amazing. लेकिन ये करना पड़ेगा। तो रोज दस मिनट आपको इंग्लिश लिखनी है। ये तीन काम आपको मैं दे रहा हूं। छोटे छोटे सेंटेंस बोलो, रोज वर्ड्स इस्तेमाल करो और दस मिनट लिखो। ये तीन काम अगर आप एक हफ्ते करते हैं, आई गारंटी की एक हफ्ते के बाद आपको बहुत चेंजेस नजर आएंगे अपनी पर्सनालिटी में, अपनी इंग्लिश इंप्रूविंग में। दोस्तों English is not about only speaking. I always tell you one thing, English means understanding and writing also. मैं नहीं चाहता हूं कि आपको अंग्रेजी बोलना सिखा दूं, लेकिन जब बारी आए कि एक मेल लिख दो यार, किसी को मेल करना है, आप मेल ना लिख पाओ। तो मैं चाहता हूं कि आप राइटिंग भी सीखें।
ठीक है, तो ये, ये तीन ट्रिक आपको फॉलो करनी है। यह प्रैक्टिस शीट मैं आपको दे दूंगा टेलीग्राम चैनल पर, इस क्लास के खत्म होते ही वहां पर आपको मिल जाएगी। कभी-कभी आधा घंटा लेट डालता हूं, एक घंटा लेट डालता हूं, लेकिन टेलीग्राम पे ये शीट मैं डाल देता हूं। इससे अच्छा है mass Study App पर जाओ और वहां पर आप हमारे कोर्सेज भी ज्वाइन कर सकते हो, वहां पर ये भी मिल जाएगा। ये हमारा ग्रामर कोर्स है। अब बात खत्म होती है, आज की क्लास कंप्लीट हो गई है। तो अगर आप में से कोई भी व्यक्ति इंग्लिश ग्रामर की क्लासेस ज्वाइन करना चाहता है, किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, मैंने हर टॉपिक के ग्रामर में बेसिक से लगाकर ग्रामर को भी इतना बढ़िया तरीके से पढ़ाया है कि आपको मजा आ जाएगा। ये कोर्स mass Study App पर मात्र चार सौ रुपये में अवेलेबल है छह महीने के लिए। अरे मुझे बताओ, छह महीने के लिए चार सौ में कौन पढ़ाता है? मैं पढ़ाता हूं, क्योंकि मैं चाहता हूं कि गांव का हर एक वो बच्चा जिसके पास पैसे नहीं, मजदूरी करके पढ़ता है, उससे उतना ही चार्ज लिया जाए जितना हमारे सिस्टम को चलाने के लिए लगता है। तो ये चार सौ वो पेमेंट है जो टेक्नोलॉजी को लगता है, पूरा कोर्स तो मैं फ्री में दे रहा हूं। तो all in one English grammar course, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे वो दसवीं हो, बारहवीं हो, एसएससी हो, बैंकिंग हो, पुलिस हो, आर्मी हो, सारे एग्जाम्स के ग्रामर के लेक्चर्स हैं वहां पर। हर टॉपिक का टेस्ट है, हर टॉपिक का नोट्स है, आप चाहो तो इसे ज्वाइन कर सकते हो। अगर आप बेसिक से इंग्लिश सीखना चाहते हो जीरो से, तो ये है हमारा best spoken English course. ये छः महीने का कोर्स होता है जिसमें दो महीने आपको live classes मिलती है, नोट्स मिलते हैं, प्रैक्टिस मिलती है, फेस टू फेस टीचर्स आपको पढ़ाते हैं। आप ये वाला कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। ऐसे बच्चे जो you know जिनको बेसिक आता है, जो इंग्लिश को समझते हैं लेकिन प्रैक्टिस करना चाहते हैं, सर प्रैक्टिस कहां करें इंग्लिश की? एक्सपर्ट बैच ज्वाइन कर लो। तीन महीने, पूरे तीन महीने live class मिलेगी, रोज एक घंटा प्रैक्टिस करवाते हैं, पंद्रह पंद्रह बच्चे क्लास में पढ़ते हैं और हंड्रेड परसेंट आपको इंग्लिश में एक्सपर्ट बनाते हैं। ये बैच आपके लिए है। और जानकारी चाहिए तो कॉल करना। घर में छोटे बच्चे हैं, kids spoken English batch, mobile का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो सही तरीके से करिए। वोकेबलरी की दिक्कत आती कुछ बच्चों को, तो ये हमारी प्राइम वोकेबलरी बैच है, ये हमारी कल से बैच चालू हो रही है। तो वोकेबलरी की बैच आप जरूर दोस्तों ज्वाइन करें, कल से स्टार्ट हो रही है। मोस्ट इंपॉर्टेंट, जो लोग जॉब करते हैं उनके लिए ये वाला कोर्स है। प्रोफेशनल लोग, डॉक्टर्स, इंजीनियर्स जिनके पास दिक्कत नहीं है, महिलाएं हैं, तो हमारा पर्सनल इंग्लिश क्लास ज्वाइन करें। ये वन टू वन क्लास होता है। वन टू वन का मतलब होता है कि एक टीचर होगा और आप अकेले एक रहेंगे, बैच में नहीं पढ़ना चाहते हैं, अपना नंबर शेयर नहीं करना चाहते हैं, तो हमारा टीचर रहेगा, आप रहेंगे, एक महीने में इंग्लिश सिखाएंगे। इसे बोलते हैं हायरिंग पर्सनल इंग्लिश ट्रेनर। ये कोर्स भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, इसकी जानकारी हमसे ले सकते हैं। वेरी सिंपल है। ये बहुत सारी टेस्ट सीरीज है, अगर आपको टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना हो तो टेस्ट सीरीज भी ज्वाइन कर सकते हैं, है ना। आगे बढ़ जाते हैं। आप में से ऐसे लोग हैं कि सर ना हमें सब चीजें एक ही जगह पर चाहिए। देयर आर मेनी पीपल कि सर ना मुझे ना टेलीग्राम नहीं समझ में आता है मुझे, तो आप ना mass Study पे जाओ, मैं आपको बताता हूं, वहां पर आपको सारा चीजें मिल जाएगा। आ, इसे क्लिक करना है, इसे करते हैं, यहां जाते हैं।
खुल जा सिम सिम, खुल गया। देखो mass Study App पर आप जाएँगे ना तो ये हमारे सारे कोर्सेज आपको दिखेंगे। अब ऐप पर ना आपको, जैसे आप 60 days की क्लासेस ज्वाइन की है, अब आप लेट आए हो, आपको लगता है कि सर ना मैं ना, मुझे ना टेलीग्राम पे समझ में नहीं आता है, नोट्स कैसे मिलते हैं, तो दोस्त ये ऐप पर ना 60 days spoken English course आपको मिल जाएगा। इस कोर्स में हमने क्या किया है, जो मैं पढ़ाता हूं ना यही वाले क्लासेस यहां पर मैंने डाल दी है प्रैक्टिस शीट। तो यहां पर आप कंटेंट में जाएंगे तो कंटेंट में आपको एक ही जगह पर तीन फोल्डर मिल जाएंगे। देखो पहला फोल्डर मिलेगा लाइव रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर्स, जो मैं यहां पढ़ाता हूं वहां पर डे वन डे टू से मिल जाएगा। ये चार क्लासेस हो गई, आज पांचवी क्लास है, यहां पर डल जाएगी। सारी प्रैक्टिस शीट आपको यहां पर मिल जाएगी। ये जो प्रैक्टिस शीट जो मैं देता हूं ना आपको, ये यहां पर आंसर सहित मिल जाएगी और सारे spoken English के नोट्स मिल जाएंगे। तो ये तीनों चीजें अगर आपको एक जगह चाहिए कि क्लास भी मिल गई, वीडियो क्लास, आपको प्रैक्टिस शीट भी मिल गई, आपको नोट्स भी मिल गए, तो आप इसके लिए ये वाला कोर्स ज्वाइन करिए। ये यहाँ पर ऐप पर ये दो सौ रुपये में मिलेगा आपको। तो दो सौ रुपये इसलिए रखे हैं क्योंकि यहाँ पर सारा मैनेजमेंट करना पड़ता है, टैक्स लगता है, इसके लिए हमने यहाँ पर रखे हैं। नहीं तो आपको यूट्यूब पे देखना हो तो यूट्यूब पर भी आप देख सकते हैं। चलिए, तो, अ, I hope आज की क्लास आपको बहुत अच्छी लगी होगी, आपको बहुत मज़ा आया होगा। और हमने आज एक बहुत सिंपल सा टॉपिक हमने आज सीखा जिसका नाम था डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन। आपको कैसा लगा आज का? कल हम एक नया टॉपिक पढ़ने वाले हैं, बहुत ही शानदार है। आठ बजकर पाँच मिनट को आ जाना और एक व्यक्ति पांच दोस्तों को लाएगा, तो अपने पांच दोस्त, चाहे वो महिला हो या मेल हो फीमेल हो, उनको बोलो कि भैया मैं इंग्लिश सीख रहा हूँ, आप भी जो है इंग्लिश सीखें। और यूट्यूब पर हम पढ़ा रहे हैं, साठ दिन का कोर्स है, हफ्ते में चार दिन क्लासेस लगती है, शाम को लगती है, दिन भर कोई सा भी काम कर लो, शाम को अपनी क्लासेस आप जरूर देखें। मोस्ट इंपॉर्टेंटली सब कुछ फ्री है यहाँ पर और बहुत बेसिक से पढ़ाता हूँ आपको। क्लासेस आज की डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन कैसी लगी ज़रूर कमेंट में बताना, और प्रैक्टिस शीट टेलीग्राम पर डाल दूंगा, उसको सॉल्व ज़रूर करना। आज का होमवर्क मैंने आपको एक हफ्ते का प्लान दिया है, उस वन वीक के प्लान को आप ज़रूर अच्छे से एग्जीक्यूट करना। चलिए एट the and सभी को, अ, बहुत बहुत बधाई कि आप लोग बढ़िया से मेहनत कर रहे हैं। आप बताइए आप में से कौन-कौन अपने गांव का नाम बताइए, मैं पढ़ूंगा यूट्यूब पर। तो आज आपका नाम और आपके गांव का नाम, आपके शहर का नाम आपको यहां पर मिलेगा। चलिए फटाफट बताइए, अब टाइम शुरू होता है आपके गांव को फेमस करने का। तो कौन-कौन मुझे गांव से देख रहा है, अपने गांव का नाम और अपना नाम बताइए। NEET lover, thank you so much भाई साहब। कुशाल प्रजापत।
गोरखपुर उत्तर प्रदेश से विशाल कुमार जुड़े हैं। देखते कौन कहाँ कहाँ से हैं, है ना। चलिए, सुमित राजपूत जी हैं, धनबाद से भी हैं। मेरा नाम अरुण प्रजापति, मैंने चारों दिनों की क्लास ज्वाइन की है और आज भी मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला। मैं, मैंने आज भी अपने दोस्तों को जोड़ा है। मैं मध्य प्रदेश के चंदोनी गांव से हूँ। अरुण प्रजापति जी, आपका तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। चंदोनी गांव से आप हैं, मध्य प्रदेश से हैं, आप अपने दोस्तों को भी लाए, थैंक यू सो मच। कल भी लाना है और सभी को बताना है mass Study के बारे में। आगे आ, काशिफ जी हैं ओकारा पाकिस्तान से, थैंक यू। पिनेश जी है गुजरात से, ओके। प्रत्यक्षा उड़ीसा से, thank you. Rudra capital UP से हैं, थैंक यू। यति महेश्वरी दिल्ली से हैं, थैंक यू। सनी कुमार तारापुर से हैं, थैंक यू। पंकज रावत उत्तराखंड से हैं, थैंक यू। गणेश यादव खरगोन से हैं, थैंक यू गणेश सर, बहुत बहुत धन्यवाद for joining me today's, in today's live class. इसके अलावा मेरा नाम अमन वाजपुर से, थैंक यू। डोरिया से भी है, रानीबाग से, मुंबई से हैं, थैंक यू खान साहब। Sumer Meena Modhpur Rajasthan, thank you. Rudra Kumar Sonprayag से, thank you Guruji, thank you. Ankit Yadav, thank you from Rajasthan, thank you भाई साहब, थैंक यू। काफ़ी लोग हैं, नाम इतनी फास्ट आ रहे हैं कि I am not able to read, कुछ ही नाम पढ़ पाऊंगा दोस्तों। पिंकेश जी गुजरात से, बड़वा से, अच्छा बड़वा से कौन है? Vijay ji, Vijay Chawda ji, thank you so much. Barwa तो हमारे पास में ही है, है ना। सोनभद्र यूपी से, ठीक है। जितेंद्र कुमार उड़ीसा से, थैंक यू। प्रयागराज से Aditya, Aditi Dubey ji, thank you Aditi. Gorakhpur से भोलू यादव, रांची से राजेश तिवारी, थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद अरुण प्रजापति जी अगेन। चलिए, काफ़ी लोग जुड़े हैं कल्याणपुर से, उत्तराखंड से, गोरख से, बांग्लादेश से भी हैं, नेपाल से चार पांच भाई लोग।